आप सभी को जय जय सिया राम। आज का यह वीडियो भी माँ भगवती षोडशमातृका के लिए समर्पित है। हम षोडशमातृका को स्वास्तिक के रूप में किस प्रकार से परिणित करके उनका पूजन अर्चन कर सकते हैं, यह वीडियो में हम बहुत ही सहज विधि से और सरल विधि से षोडशमातृका के लिए आसन बना सकते हैं। आप भी इस वीडियो को देख करके इसी प्रकार से अपने यजमानों के यहाँ, अपने घर में, परिवार में, बंधु बांधवों में, जहाँ भी अनुष्ठान का आयोजन करते हैं अथवा करवाते हैं, वहाँ जो है इसी प्रकार से आप षोडशमातृका बनाएं और उनके लिए आसन रखें। यह बड़ा ही सुंदर तरीका है। रंगों में आप अपना अनुसार, अपने अनुसार जो भी शास्त्रोक्त अनुसार है उसका चयन कर सकते हैं। तो चलिए हम आपका अधिक समय ना लेते हुए यह वीडियो आरंभ करते हैं। मित्रों, हम स्वास्तिक के ऊपर किस प्रकार से shodashmatrika बनाएं, इस विधि का हम अभ्यास यहाँ करेंगे। सबसे पहले इसी प्रकार से आप जो है चौरंग को, अपनी चौकी को तैयार कर लेवें और सफ़ेद चावल से पतले पतले जो है इस प्रकार से बना लेवें। आकृति केवल स्वास्तिक की हल्की हल्की चावल से पहले बना लेंगे। पहले थोड़ा थोड़ा अगर बना लेंगे तो क्या होता है, बाद में फिर अपन जितना सुधार करना चाहते हैं उतना अपन सुधार कर सकते हैं। इस प्रकार से आप अपना परिमाण लेकर के पहले बना लेंगे। अब जो है इसमें बढ़िया जो है, क्योंकि अब स्ट्रक्चर बन गया है, आपका बेस तैयार हो गया, तो आप जो है इसमें थोड़ा सा अधिक चावल भर करके इस प्रकार से ये ध्यान दीजिए। और इसी प्रकार से जो है पहले हमने स्वास्तिक के वीडियो में तो बताया ही है आपको कि किस तरह से आपको जो है चावल को सेटअप करना है। ये देखिए, इस तरह जो है आप बढ़िया चावल को सेटअप कर लेवे। आपका चावल एक बार सेट हो जाना चाहिए। उसके बाद जो है आप इस प्रकार से, ये केवल अभी एक बार साधारण तरीके से आपको सेट करना पड़ेगा। जल्दी बनाने के लिए आपको इसी प्रकार से करना पड़ेगा। इससे आपका जल्दी भी बनेगा और जो है अभ्यास भी आपका बढ़िया खिल जाएगा। इस प्रकार से आप पहले जो है बना लेंगे। इस तरह से बनाने से जो है आप ये ध्यान देंगे, ये देखिए एक बार अगर इस तरह से आपका बन गया, तो फिर आपको ये जो जगह है जहाँ कहाँ का चावल कम लग रहा है, इस प्रकार से आप यहाँ चावल भर लिए, यहाँ अगर आपको चावल कम लग रहा है तो यहाँ भर लिए, जहाँ जहाँ आपको चावल कम लग रहा है ना, उस हिसाब से फिर आप यहाँ चावल भर सकते हैं। चावल का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, हम पहले भी बता चुके हैं कि चावल जो है आपको ऐसा लेना है कि बराबर मात्रा में होना चाहिए, चावल टूटा हुआ ना हो, बराबर एकदम अक्षत, क्योंकि देवताओं का स्थापना जो किया जाता है ना, वो अक्षत पुंजों पर संस्थाप्य, अक्षत पुंज के ऊपर ही जो है देवताओं का स्थापना किया, जो छत ना हो, जो टूटा हुआ ना हो, उस पर जो है आपको करना चाहिए। अब देखिए, अब जो है हमारा चावल बराबर मात्रा में हर जगह से रखा हुआ है। अब आपको क्या करना है कि इसको सुधार लेना है। सुधारने के लिए बस इस प्रकार से आप स्केल अगर नहीं आपसे आ पा रहा है तो आप स्केल का उपयोग कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। ये तो हम आपको बार-बार इसलिए हर वीडियो में कह रहे हैं कि आप उंगली का अभ्यास करें, ताकि जब कहीं भी आपके पास असुविधा होगी तो आप जो है परेशान नहीं होंगे किसी चीज़ के लिए कि भाई हमारे पास ये नहीं है तो इसके बिना तो नहीं बन पाएगा। तो ना आप परेशान होंगे और ना आपके यजमान परेशान होंगे। तो इस प्रकार से जो है आप ये बढ़िया साधारण तरीके से पहले आप इस स्वास्तिक को इस प्रकार बढ़िया बना लेंगे। ध्यान दें थोड़ा सा बढ़िया, मैं जल्दबाजी में बना रहा हूँ क्योंकि आपको ज़्यादा समय भी नहीं लेना है, वीडियो बड़ा होगा तो फिर लोग देखते भी नहीं हैं कि भैया क्या इतना वो है, तो मैं तो जल्दबाजी में बना रहा हूँ, तो आपको जो है आराम से बनाना है। इस प्रकार से आप लगातार बढ़िया अभ्यास जब करते रहेंगे। स्वास्तिक अगर आप कैसे बनाना है ये अधिक जानना चाहते हैं तो आप हमारा पहले वाला वीडियो देख सकते हैं, हमने स्वास्तिक के लिए अलग से वीडियो ही बना लिया है, उसमें आप गणपति देवताओं की स्थापना इत्यादि ही कर सकते हैं। तो ये इधर से इस प्रकार से आप जो है ये इस प्रकार से आप यहाँ बना सकते हैं। ये देखिए बड़ा ही सही और अच्छे तरीके से आपका धीरे धीरे से आपका आ जाएगा। ऐसा कुछ नहीं कि एक बार में ही आपकी जो है इतने सुंदरता आएगी। मैं भी इतना भी वो नहीं बना पा रहा हूँ क्योंकि जल्दबाजी में बना रहा हूँ। तो आप आराम से बनाइए, समय भरपूर लीजिए और बनाते समय जो है ना, जिस देवता की पीठ बना रहे हैं उसके अनुरूप जो है सूक्त का पाठ करते रहें। देवी का बना रहे हैं तो देवी सूक्त का, देवी अथर्वशीर्ष का, जो भी आप बना रहे हैं उसके अनुरूप पाठ आप करते रहें तो उसमें देवत्व जो है, गंगत्व देवत्व अधिक आता है। इस प्रकार से आप जो है बना लेवे। बनाने के बाद जो है लगातार ही आप एक बार में ही धीरे से इस प्रकार से जो है आप चाहें तो सफ़ेद चावल की परिधि दे दें, क्योंकि ये अगर कार्य एक बार में ही हो गया है आपका सफ़ेद चावल वाला काम एक बार में ही हो गया तो फिर समस्या नहीं रहती है, बाहरी आवरण की चिंता नहीं रहती है। इस प्रकार से आप यहाँ परिधि दे दें स्वास्तिक में चारों तरफ से। मैं इस बार उठा के नहीं बना रहा हूँ, बस जैसा आ रहा है बना रहा हूँ, क्योंकि आप भी अब जब लगातार अभ्यास करेंगे तो आप कभी वो फिर बढ़िया तरीके से बन जाएगा। परिधि कैसे एकदम सही तरीके से। बाद में अगर आपका परिधि सही नहीं भी आता है ना तो आप बाद में उसको संभाल भी सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि एक बार में ही आपका आना चाहिए। हाँ, चावल का इसका ध्यान रखें, बाहरी परिधि का भी चावल जो है आपकी पीठों में ना आने पाए। उसका ये रहता है कि चावल जितना सिस्टमेटिक ढंग से, व्यवस्थित ढंग से आप चावल रखेंगे, चावल की सुंदरता भी, पीठ की सुंदरता भी जो है उसी प्रकार से बनी रहेगी। ये देखिए, अगर आपका चावल बाहर इधर अंदर रहेगा तो पीठ में जो है रोचकता जो है, मनमोहकता उसमें नहीं बन पाती है उतनी सुंदरता। इस प्रकार से ये ध्यान दीजिए, इस प्रकार से जो है आप यहाँ ये अब इसमें करना क्या है, बीच में तो आपको गणपति का स्थान देना ही है, तो इस प्रकार यहाँ जो है आप अब पीला चावल रख दीजिए गणपति के लिए। ये ये आपका गणपति का स्थान हो गया, ठीक है। अब जो है हम यहाँ जो है उसका स्थान देंगे मातृकाओं का। तो मातृकाओं के स्थान देने के लिए सबसे बढ़िया जो है रंगों का चुनाव, तो आप चाहें तो पूरा पीला चावल ही इसमें भर सकते हैं अथवा पूरा लाल चावल भी इसमें भर सकते हैं, परंतु हम जो है यहाँ ना पीला चावल भरेंगे ना लाल चावल, हम यहाँ जो है मिक्स चावल भरेंगे। मिक्स चावल भी भर देंगे तो भी सुंदर दिखने वाला है वो, और हरा चावल भी भर देंगे तो भी। अब हम मिक्स चावल भर करके जो है इसमें बड़ा ही सुंदर तरीके से आपको दिखाएंगे। ये थोड़ा थोड़ा चावल भरेंगे इस प्रकार से, ये देखिए, ये इस प्रकार से हम इसमें चार इधर और चार इधर, इस प्रकार से हम इसमें ये भरेंगे। आप चाहें तो लाल का लाल भर सकते हैं, पीला का पीला भर सकते हैं और अपने अनुरूप चावल ले सकते हैं। काला चावल का उपयोग ना करें क्योंकि इस यहाँ जो है माँ भद्रकाली का स्थान तो दिया नहीं जाता है, तो इसलिए आप लाल, पीला, हरा, सफ़ेद चावल का उपयोग कर सकते हैं। कि इसमें बाकी जो देव देवियां हैं उनके लिए भी इन चावलों का उपयोग किया जा सकता है। तो इस प्रकार से आप जो है षोडश मातृका और बना सकते हैं। ये अब जो है इसमें और भी सुंदरता लाने के लिए आपको क्या करना है, इसी तरह जो है ये परिधि बना लेनी है वृत्त की, थोड़ी थोड़ी सी, एकदम छोट, हल्का दबाएंगे तो अपने आप वो परिधि बनती जाएगी। ये अब चाहें तो डायरेक्ट आप सुपारी भी रख सकते हैं इसमें, परंतु हम जो है इसमें बीच बीच में अब जो है लाल चावल भरने वाले हैं। ये तो लाल चावल भर देंगे, थोड़ा सा ये अच्छा दिखने लगेगा ऊपरी आवरण में। आप चाहें तो मात्र एक रंग का ही चावल का उपयोग करें, क्योंकि हम वीडियो बना रहे हैं, चावल अनावश्यक जा रहा है तो हमने इसलिए इसमें यहाँ उपयोग कर लिया है, क्योंकि हम किसी पूजा पाठ के लिए तो बना रहे हैं, मात्र आपके अभ्यास के लिए ही चावल बना रहे हैं। तो ये इस प्रकार से आप, अगर अब आप चाहें तो यहाँ बंद भी रख सकते, बंद भी कर सकते हैं, परंतु वो उसमें जो उतना आनंद नहीं आएगा, इसलिए आप इसको बंद ना करें। हाँ, अगर आप चाहते हैं तो यहाँ जो है आप इस प्रकार से, ये इस प्रकार से विशेष जो है आप नहीं भी करेंगे तो भी रहेगा, ये बढ़िया सुंदर दिखेगा। और इस प्रकार से कर देंगे तो इसमें ये रहेगा कि आपको इसमें लाल या पीला चावल भर देना है। ये देखिए इस प्रकार से एकदम बढ़िया आराम से कीजिएगा आप, अभ्यास करके बढ़िया एकदम इस प्रकार से आप इसमें ये देखिए तो इसकी जो सुंदरता है वो और बढ़ जाएगी। आप नहीं भी करेंगे तो भी वो अच्छा दिखने वाला है, पर इस प्रकार से आप कर देंगे तो और सुंदरता बढ़ जाएगी। ये देखिए, ये ये और अच्छा दिखने लगा है यहाँ।
ये इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। अगर आप और इसमें निखार लाना चाहते हैं तो आपको अब जो है सावधानी पूर्वक ध्यान दें, सावधानी पूर्वक जो है आपको यहाँ बढ़िया पूरा जो है नहीं करेंगे तो भी अच्छा है, नहीं है चावल तो भी कोई समस्या नहीं है। और अगर है आपके पास भरपूर चावल, आप लाभ लेना चाहते हैं उसका, तो यहाँ जो है आप एकदम पतला पतला चावल जो है आप भर दीजिए। चावल ध्यान रहे सफ़ेद उसमें मिक्स ना होने पाए। इस प्रकार से आप जो है इसमें एकदम आराम से आप करें, कोई जल्दबाजी नहीं। बस इस बात का ध्यान रखें कि आपका ये जो लाल कपड़ा है फिर ये ना दिखने पाए किसी भी प्रकार से, तो फिर वो और उभार में आ जाता है और उसकी जो सुंदरता है वो बढ़ने लगती है। तो इस प्रकार से भी आप shodashmatrika बढ़िया अच्छे स्वरूप में आप बना सकते हैं। आप लोग हमारा सहयोग करें, इसी प्रकार से वीडियो को देखते रहें और आपके पहचान में जो भी ब्राह्मण हैं व्हाट्सएप के माध्यम से उनको ये बोलें कि हम आपको वीडियो भेज रहे हैं, आप उस वीडियो को देखिए, आपके लिए लाभदायक जानकारी है। हालांकि ये कई ब्राह्मणों से आता है, कई से नहीं आ पाता है, कई से सहज तरीके से नहीं आ पाता है कोई, क्योंकि अगर आपसे बनाना अच्छी तरह से जल्दबाजी से आ गया तो फिर आप जो है यजमान के यहाँ भी थोड़ा सा वो रखेंगे, चलो भैया बनाए दें, अच्छा लगेगा और स्थापना में भी सुंदर हो जाएगा, मंडल भी सुंदर रहेगा, देवियों का स्थान भी बन जाएगा बढ़िया। तो इस प्रकार से फिर आलस भी नहीं आएगा, क्योंकि जब नहीं आता और थोड़ा दुष्कर रहता है तो बनाने का अभ्यास नहीं है, तो फिर लगता है कि चलो कौन बनाए, साधारण चावल में जो है सुपारियों के ऊपर, क्योंकि वो ऐसे भी आप कर सकते हैं, ऐसे भी आप कर सकते हैं, तो दोनों प्रकार से हो ही जाता है। तो इस तरह से बना देने से उसकी सुंदरता थोड़ा सा बढ़ जाती है और कुछ नहीं है, क्योंकि सुंदर रहेगा तो मन के भाव जो हैं और भी ज़्यादा स्थापित हो जाते हैं। इस प्रकार से करने के बाद जो थोड़ा सा हल्का हल्का उंगली लगा दीजिए इस तरह से, तो जहाँ भी वो रहेगा आपको कम लगता है तो इस प्रकार से आप वहाँ चावल भरते रहिए, कोई समस्या है नहीं। ये देखिए इस तरह से आप जो है इसको हल्का हल्का और ऊपर से जहाँ भी कम लगे या लाल वाल दिखे आपको कि लाल कपड़ा दिख रहा है, तो वहाँ इस प्रकार से आप जो है चावल भर सकते हैं। ये इधर हल्का हल्का एकदम हल्के हाथों से, एकदम हल्के हाथों से इस प्रकार से करेंगे तो बराबर जो है आपको स्वास्तिक भी बनेगा और ये देखिए, ये यहाँ थोड़ा सा कम लग रहा है चावल। और अगर आपको अभी भी लग रहा है कि सफ़ेद के ऊपर भी परिधि देनी चाहिए तो इसको थोड़ा सा हल्का हल्के हाथों से आप इस प्रकार से दबा दिए। ये देखिए, तो ये आपकी लाल वाली बाहर की जो परिधि वो दिखने लगी। तो अगर आप चाहते हैं कि लाल परिधि ही दिखती रहे तो ठीक है, लाल का ही दिखने दीजिए, अन्यथा जो है आप यहाँ जो है एक और रंग का उपयोग कर सकते हैं, जिससे जो है ये जो है आपकी पूरी पूरी चौकी में बदलाव आ जाएगा। देखिए, आप चाहें तो मात्र स्वास्तिक में बना करके रंग रंगीन चावल भर करके बना सकते हैं और इस तरह से भी बना सकते हैं। और कुछ है तो आप इस प्रकार से हरे रंग की मात्र छोटी सी परिधि दे देवे। जब इस प्रकार से हरे रंग की आप परिधि दे देंगे तो उसी चौकी में जो है आप देखेंगे पहले और अभी में कितना बदलाव आ जाता है। इस प्रकार से कई लोग इसमें प्रश्न उठा सकते हैं कि परिधि तो लाल, सफ़ेद और काले रंग में होती है, सतरजतम के स्वरूप में। बिल्कुल मैं उसे उस बात को स्वीकारता हूँ, उससे मैं कहीं वो नहीं करता हूँ। आप उसमें भी दे सकते हैं, कहीं कोई ये नहीं है, उसमें भी कोई समस्या नहीं है, वो तो है ही, शास्त्रोक्त है। लेकिन ये भी कहीं कोई वो नहीं है कि सुंदरता बनाने में, हाँ शास्त्र विहित ही है, ऐसा नहीं है कि शास्त्र विहित नहीं है। आप रंगीन चावलों का उपयोग कर सकते हैं। इस प्रकार से जो है आप यहाँ भी परिधि दे देवें। ये देखिए, ये देखिए, बड़े ही सुंदर ढंग से आपका ये पूरा पूरा shodashmatrika एकदम, ये आपके जितनी भी पीठें हैं सब कुछ समय मांगती हैं। आप जितना इनको बनाने में समय देंगे, आराम से बनाएंगे, उतना ही ये अच्छी बनने वाली हैं। ये ध्यान दीजिए। आप चाहें तो यहाँ थोड़ा थोड़ा सा पीला चावल भर सकते हैं बीच में इस प्रकार से, ये तो उसमें थोड़ा सा बिंदु का स्वरूप भी आ जाता है इस प्रकार से। ये आप चाहें तो हरा चावल भर सकते हैं, कोई सा। इस प्रकार से आप जो है shodashmatrika बना सकते हैं। अगर आप पीला चावल भरे रहे हैं तो यहाँ मात्र आप जो है मात्र लाल चावल रखें। लाल चावल रखेंगे तो ये पीला और उठ के आएगा, कोई वो नहीं होगा। रंग का चुनाव आप रखें, उसमें कहीं कोई समस्या नहीं रहेगी। इस प्रकार से आप जो है shodashmatrika बना सकते हैं। आशा करता हूँ हमारा यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट करें। बहुत बहुत आपका धन्यवाद।